सोचिए आपको दिमागी रूप से कितना पंगु बना दिया गया है। पूरे देश में गर्मी ने कहर ढा रखा है। यूपी में सत्तर सत्तर लोगों की मौत हो रही है। किसान खेतों में मर रहा है, मजदूर गाड़ियों में मर रहा है, लोग सड़कों पर लू से मर रहे हैं। और आपको जानकर हैरानी होगी कि शहर में, दिल्ली जैसे शहर में पानी के लिए लोग तरस रहे हैं, लेकिन जिस समय इस देश के प्रधानमंत्री, मुख्यमंत्री, तमाम सेक्रेटरी को आपातकाल मीटिंग करनी चाहिए थी, बावन डिग्री तक टेम्परेचर जा रहा है, घरों में आग लग रहे हैं, एसी फट रहा है। बिहार में पैंसठ लोगों की मौत हो चुकी है। उसके बाद आपके इस देश का प्रधानमंत्री तपस्या के नाम पर चुनावी प्रचार कर रहे हैं। इससे ज्यादा भयानक धर्म का इस्तेमाल कौन कर सकता है वोट के लिए? सोचिए, संविधान में है, चुनाव आयोग कहता है कि आप जाति और धर्म के नाम पर वोट नहीं मांग सकते हैं, लेकिन आपके देश का प्रधानमंत्री पिछले तीन बार से यही कर रहे हैं। 2014 में भी, 2019 में भी और अब 2024 में भी वो जब प्रचार खत्म हो चुका है तो वो कैमरा लेकर ध्यान कर रहे हैं। आप, आप लोग कब तक धर्म के नाम पर बेवकूफ बनते रहेंगे? मरने वाला सड़क पर कौन है? इस देश में जो दलित है उसको रोज कमाना खाना पड़ता है। अगर वो गर्मी में सड़कों पर काम करने नहीं जाएगा तो वो भूखे मरेगा। जो पिछड़ा है वो खेतों में काम नहीं करेगा। दलित, पिछड़ा, किसान, आदिवासी, अल्पसंख्यक, अगर वो काम नहीं करेगा तो वो भूखे मर जाएगा। उसके पास कोई विकल्प नहीं है, वो इस गर्मी में अपनी जान की कीमत पर काम करने जा रहा है। आपका प्रधानमंत्री, इस देश का प्रधानमंत्री जब सारे राज्यों के मुख्यमंत्रियों के साथ, अधिकारियों के साथ मीटिंग करनी चाहिए थी कि पानी कैसे पहुंचे, बिजली कैसे पहुंचे, लोगों की मौत न हो, अस्पताल ठीक हो, आपका प्रधानमंत्री ध्यान मग्न कर रहा है कैमरा लेकर। इसी तरह के आपके साथ धोखा हुआ है। जब कोरोना था, लॉकडाउन लगा दिया गया, आपसे ताली थाली बजवाया गया और आपके अपने मर रहे थे बिना अस्पताल के, बिना बेड के। इसी तरह से नोटबंदी में आपको मीडिया मास्टर स्ट्रोक बता रहा था और आप लाइनों में मर रहे थे। सोचिए इस शख्स का क्या कनेक्शन है कि जब आप मर रहे होते हैं, ये शख्स आपको धर्म के नाम पर बेवकूफ बना रहा होता है। आप सोचिए, और इसके लिए सबसे ज्यादा जिम्मेदार इस देश की मीडिया है, जो टीवी अखबार, जो जातिवादी मनुवादी मीडिया है। पिछले द-, पिछले चुनाव, इस चुनाव के दौरान लगभग 50 से ज्यादा इंटरव्यू प्रधानमंत्री ने दिए हैं। किसी ने बेरोजगारी पर, मणिपुर पर सवाल पूछा?
महँगाई पर? ये सब कुछ इंटरव्यू नहीं है, ये खबर नहीं है, प्रचार है। इसलिए राजेंद्र प्रसाद सिंह कहते हैं जो टीवी अखबार आपको दिखा रहा है वो दरअसल खबर नहीं प्रचार है। आप सोचिए, क्या ये ये ध्यान करने का समय था या देश के लोग जो गर्मी से मर रहे हैं, लू से मर रहे हैं, उनके साथ खड़ा होने का वक्त था? सवाल पूछा जाना चाहिए कि ये सरकार जो राम मंदिर बनाने का दम भरती है, जो कोर्ट्स के आदेश से बन रहा है, कि आपने पिछले दस साल में कितने नए पावर ग्रिड बनाए, कितना मेगावाट बिजली का उत्पादन किया, इनसे पूछा जाना चाहिए। आपने कितने पेड़ लगाए, आपने पॉल्यूशन कम करने के लिए क्या किया, आपने पानी की उपलब्धता शहरों में बढ़ाने के लिए क्या किया। लेकिन आप ये सवाल पूछेंगे नहीं, क्योंकि आपका जो जातिवादी मनुवादी पत्रकार है उसको ये सब सवाल सूट नहीं करता है। मैं इसलिए कह रहा हूँ, इस देश के तमाम दलित पिछड़े लोगों को समझना पड़ेगा कि आपके बच्चों की भविष्य खराब किया जा रहा है, आपके नस्लों को बर्बाद किया जा रहा है। और धर्म के नाम पर प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जब भी इस देश में मुश्किल आती है वो धर्म की आड़ में चले जाते हैं, वो धर्म के कपड़े में लपेट लिए जाते हैं खुद को। उनका यूएसपी है हिंदू मुस्लिम और धर्म। क्या आप, क्या ये लू से जो लोग मर रहे हैं उनके लिए अस्पताल की जरूरत है कि नहीं है? उनको मदद मिलनी चाहिए कि नहीं चाहिए? इस समय प्रधानमंत्री को आपके साथ होना चाहिए था कि नहीं? ये आप लोग तय कीजिए। और जब हम लोग ये सवाल पूछते हैं तो हम लोगों पर एफआईआर कर दिया जाता है, इनकम टैक्स और ईडी भेजा जाता है। इस देश के तमाम लोगों को सवाल पूछा जाना चाहिए कि जब आप मर रहे होते हैं तो ये प्रधानमंत्री आपको धार्मिक कर्मकांड में क्यों ढकेलते हैं? कैमरा लेकर कोई तपस्या करने जाता है? ये चुनावी प्रचार है और कुछ नहीं है। आपको आपकी किस्मत पर छोड़ दिया गया है। आप जाति और धर्म के नाम पर लड़ते रहिए, मरते रहिए, बिजली के बगैर मरिए, लू से मरिए, लॉकडाउन में मरिए, नोटबंदी में मरिए, और आपके देश का प्रधानमंत्री धर्म के नाम पर आपका वोट बटोरता रहेगा। आप सोचिए, आप लोग, आपकी नस्लें बर्बाद हो रही, आप मर रहे हैं, लू से सौ सौ लोग मर रहे हैं। इस समय मुख्यमंत्री, प्रधानमंत्री, इन सब की बैठक होनी चाहिए थी। सवाल पूछा जाना चाहिए कि आपने नया कितने बिजली पावर प्लांट बनाए, पानी का क्या इंतजाम किया, कितने पेड़ लगाए आपने। उल्टा हो रहा है क्योंकि आप सब लोग धर्म के नाम पर पागल हुए हैं। आपके बच्चों का भविष्य जा रहा है, आपके लोग मर रहे हैं और कौन मरने वाले हैं?
इस देश के गरीब, दलित, पिछड़े, किसान, आदिवासी, अल्पसंख्यक जो मजबूर हैं, अगर वो इस लू में काम नहीं करेंगे तो भूखे मर जाएंगे। उनके पास न कोई संपत्ति है, न कोई बिजनेस है, न कोई उनके पास बचत है। हम जैसे लोग हैं जो रोज कमाते खाते हैं। आप लोग सोचिएगा जरूर, अगर नहीं सोचिएगा तो नोटबंदी में सब अपने कंधों पर लाश उठाया है, कोरोना में लाश उठाया है, और आप लू से लाश उठा रहे हैं, और आपका प्रधानमंत्री तपस्या के नाम पर राजनीति कर रहा है। मेरी नैतिक जिम्मेदारी है कि मैं एक पत्रकार के तौर पे आपको हकीकत बताता रहूं। अगर मैं सेना में नौकरी करता तो क्या मैं युद्ध के समय भाग जाता? तो मैं गद्दार कहलाता। अगर मैं पत्रकार हूं और देश के मुख्यमंत्री और प्रधानमंत्री से सवाल न पूछ पाऊं तो भी मैं गद्दार हूं। और इस देश की जातिवादी मनुवादी मीडिया जो आपको दिखा रहा है वो दरअसल खबर नहीं प्रचार है। इसलिए आप लोग जागरूक होइए, समझिए और सरकार से सवाल पूछिए। तभी लोकतंत्र बचेगा, तभी लोकतंत्र मजबूत होगा और तभी आपकी नस्लें बचेंगी। आप लोग राय जरूर दीजिए। शुक्रिया।
national dastak की आपसे गुजारिश है कि अगर इसको बचाना चाहते हैं तो national dastak को SUBSCRIBE करने के लिए रेड कलर के SUBSCRIBE बटन को दबाएं, फिर बेल आइकन की घंटी दबाएं। national dastak को बचाने के लिए बहुत ज़रूरी है कि हर खबर को शेयर करें, लाइक करें, कमेंट जरूर करें।